स्टन पान कराने के लिए मुह की पकड़ पर spoken tutorial में आपका स्वागत है इस tutorial में हम शिशु के स्टन से गहरे जुराव के लिए मुह की पकड़ के बारे में सीखेंगे और जानेंगे कि स्टन पान कितनी बार कराया जाए शिशु करने से पहले ध्यान दें कि एक असरदार स्टन पान के लिए मुह की पकड़ बहुत ज़रूरी है शिशु के मुह का स्टन से गलत जुराव होने की वज़े से सिरफ निपल से स्टन पान होगा इससे शिशु को बहुत कम दूद मिलेगा जबकि स्टन के एरियोला के निचले हिस्से से गहरे जुराव से शिशु को काफी दूद मिलेगा ध्यान दें कि एरियोला निपल के आसपास का काला भाग है आईए शुरू करते हैं स्टन पान शुरू करने के लिए मा को अपने शिशु को सही तरह से पकड़ना चाहिए ये सभी पकड़ विस्तार से इसी शुरिंकला के बाकी टूटोरियल्स में बताए गए हैं इस टूटोरियल को क्रॉस क्रेडल पकड़ के जरिये समझाया जाएगा याद रहे शिशु के मूँ की सही पकड़ और सफल स्थन पान के लिए जरूरी है कि उसे सही तरह से पकड़ा जाए इस चित्र में मा ने शिशु को क्रॉस क्रेडल पकड़ में सही तरह से पकड़ा हुआ है और शिशु भी स्थन से जुड़ने के लिए तैयार है जुडने से पहले जरूरी है कि शिशू अपना मूँ पूरी तरह खोले जैसे उबासी लेते वक्त क्यूं? आईए समझते हैं एक वड़ा पाओ या बर्गर खाते हुए उम्र में बड़े इंसान को देख कर हम वड़ा पाओ या बर्गर खाने के लिए अपना पूरा मूँ खोलते हैं उसी तरह पूरा मूँ खुला हुआ शिशू अपने मूँ में स्तन का बड़ा सा हिसा ले पाएगा शिशू को उक्साएं कि वह अपना पूरा मूँ खोले और इसके लिए मा अपने निपल को शिशू के उपरी होट पर हलके से चुए जब तक कि शिशू अपना मूँ पूरा ना खोले धीरज रखें, शिशू के पूरा मुँ खोलने में कभी-कभी कुछ पल लगते हैं और कभी दो मिनट याद रहे, स्तनपान की किसी भीस्तिति में स्तन को पकरते हुई मा की उंगलियां और अंगूठा हमेशा शिशू के होटों के एकदम सामने होना चाहिए जब शिशू अपना मुँ पूरी तरह खोलेगी तो उसके निचले होंट को एरियोला के निचले हिस्से को चूना चाहिए और निपल की दिशा उसके मुँ के उपरी तरफ होनी चाहिए ना कि उसके मुँ के बीच में अब इस वक्त मा को चाहिए कि वो जल्दी से अपना स्तन शिशू के मुँ में डाल दे पहले हलके हाथ से शिशू के सिर को पीछे खीशते हुए उसकी ठोडी को अपने स्तन से लगवाएं उसे अपनी पीट को ना ही जुकाना चाहिए और ना ही अपना स्थन शिशू के मूँ में धकेलना चाहिए हलके हाथ से शिशू के कंदों को पीछे से उठाते हुए अपने स्थन पर लाएं मूँ की पकड में सबसे जरूरी बात ये है कि एरियोला का निचला हिसा शिशू के मूँ में होना चाहिए इससे निप्पल शिशू के मूँ के अंदर आरामदायक जगा पर पहुंचेगा शिशू को अपनी जीप से उसके निचले होन्ट के सामने वाले एरियोला के भाग को दबाना चाहिए इससे दूद की बड़ी वाली नलियां दबेंगी और जादा दूद निकलेगा अगली जांचने वाली बात ये है कि शिशू का स्तन से गहरा जुड़ाव है या नहीं गहरे जुड़ाव के लिए मां को बताई गई बातों पर ध्यान देना चाहिए क्या शिशू का मूँ पूरा खुला है? क्या एरियोला का भाग शिशू के उपरी होट के पास जादा दिखता है और निचले होट के पास कम? क्या शिशू की ठोड़ी मा के स्तन में गड़ी हुई है? दूद निकलते समय क्या उसका जबड़ा पूरी तरह नीचे जाता है? और क्या उसका निचला होंट बाहर की तरफ मुड़ा हुआ है? हालंकि अच्छे से जुड़े हुए शिशू का निचला होंट अधिकतर मा के स्तन में छिप चाता है ऐसे में अपने स्तन को शिशू के निचले होंट के पास हलके से दबा कर देखिए कि क्या उसका निचला होंट बाहर की तरफ मुड़ा हुआ है? अब शिशू की नाक देखिए अगर उसकी नाक मा के स्तन में गड़ी है तो मा हलके से शिशू का सर पीचे खीचे ताकि उसकी ठोड़ी और जादा मा के स्तन में गड़ पाए और शिशु की नाक और माथा मा के स्तन से दूर रहे ऐसा करने से शिशु स्तन से गहरे से जुड़ेगा शिशु का पूरा चेहरा पीछे ना खींचे इससे निपल से स्तनपान होगा याद रखें स्तनपान मा के लिए आरामदायक होना चाहिए उसे अपने निपल पर चुबन, खिचाफ या दर्ड महसूस नहीं होनी चाहिए स्तनपान मा के लिए दर्ड भरा हो तो इसका मतलब शिशु स्तन से ठीक से नहीं जुड़ा है देखते हैं स्तन से ठीक से ना जुड़ने की कुछ आम वज़े कई माएं एरियोला को दबाकर सिरफ निपल को ही शिशु के मुँखे बीच में रखती है देखिए इस शिशु का मुँख पूरा नहीं खुला है वह सिरफ निपल से ही जुड़ पाएगा यहाँ पर एरियोला शिशु के उपरी और निचले हूंट के पास एक समान दिख रहा है शिशु की ठोड़ी स्तन से दूर है शिशु जल्दी जल्दी लगातार दूद निगल रहा है निपल चूँशते हुए उसके गालों में गड़े पड़ रहे हैं दूद निगलते हुए उसका जबड़ा पूरी तरह नीचे नहीं जा रहा है और निपल शिशु के मूँ के सकत भाग से दबेगा और चुबेगा भी इससे मा को दर्ड होगा और निपल को चोट भी पहुँचेगी और निपल से जुड़ने पर शिशु को एरियोला के नीचे वाली दूद की बड़ी नलियों से दूद नहीं मिलेगा इसलिए शिशु को ज़रूरत के मुताबिक दूद नहीं मिलता अगर शिशु सिरफ निपल से पीता है तो मा को एक साफ उंगली शिशु के मुँग के कोने से अंदर डालनी चाहिए और शिशु की निपल पर पकड़ छुड़नी चाहिए और फिर से शिशु को उसी स्तन पर अच्छे से जोड़ना चाहिए सही जुड़ाव होने पर मा को शिशु को आगे का और पीछे का दूद जरूर देना चाहिए आगे का दूद स्तन के आगे होता है और पानी की तरह हलका होता है ये पानी और प्रोटीन से बनता है ये शिशु के बढ़ने और तंदुरुस्त बनने के लिए जरूरी है और स्तन के पिछले भाग में होता है। ये अधिकतर चर्बी से बना होता है। और शिशु के बुद्धी के विकास और वजन बढ़ाने के लिए जरूरी होता है। शिशु को आगे और पीछे का दूद्ध मिलने के लिए मा को पहले एक स्तन से पिला कर और उसे खाली करके ही दूसरे स्तन से पिलाना चाहिए। स्थन के पूरी तरह खाली होने की जांज के लिए मा को अपने हाथ से उसी स्थन का दूद खुद निकालने की कोशिश करनी चाहिए अगर पानी वाला हलका दूद बाहर आए या फिर काफी सारा गाड़ा दूद बाहर आए तब मा को शिशु को दुबारा से स्तन से जोड़ना चाहिए हाथ से निकाले जाने पर जब पीछे वाले गाड़े दूद की कुछ बूंदे निकले तो इसका मतलब माने शिशु को उस स्थन से पूरा दूद पिला दिया है पर दूसरे स्थन से पिलाने से पहले मा को शिशु को अपनी गोद में बिठा कर हलके से उसका शरीर आगे जुकाना चाहिए और फिर उसका जबड़ा अपने हाथ में पकड़ कर उसे डकार दिलानी चाहिए शिशु को दो से तीन मिनट में डकार आनी चाहिए अगर पांच मिनट तक डकार ना हो तो इसका मतलब है कि शिशु स्थन से अच्छे से जुड़ा था और स्थन पान के समय शिशु ने पेट में जादा हवा नहीं ली है अब माख अपना दूसरा स्थन शिशु को दे सकती है पर अगर शिशु का पेट भरा हो तो दूसरे स्थन से पिलाने की जरूरत नहीं होगी लेकिन मा को स्थन पान के लिए शिशु को दोनों स्थन देने चाहिए पहले एक खाली करके फिर दूसरे स्थन से पिलाना चाहिए अगर स्थन पान करते हुए शिशु सो जाए तो मा को उसके पैरों के तल्वों को हलके से छूकर जगाना चाहिए या फिर उसकी पीट पर गुदगुदी करके या फिर शिशु को डकार दिलवाने वाली स्थिती में बिठा कर सही तक्नीक के साथ साथ जरूरी है कि कई बार स्थनपान कराया जाए मा को 24 गंटों में कम से कम 12 बार शिशु को स्थनपान कराना चाहिए जिसमें से रात को स्थनपान कम से कम 2-3 बार होना चाहिए स्थनपान कराने के लिए मा को शिशु के भूके होने के संकेतों को समझना चाहिए जैसे हिलना, मूँ खोलना, सर को गुमाना, हाथ को मूँ में ले जाना, उंगलियां चूसना और अंगडाई लेना अगर शिशु दूद के लिए रोने लगे तो इसका मतलब देर हो चुकी है यात रहे शिशु दो हफ़ते, छे हफ़तों और तीन महीनों के दौरान तेजी से बढ़ता है और उसे जादा दूद चाहिए होगा कई बार स्तनपान कराने से मा का दूद भी बढ़ेगा इसलिए मा को बढ़ते हुए शिशु को कई बार दूद पिलाना चाहिए याद रखें, पहले छे महीनों के लिए मा का दूद ही शिशु के लिए सबसे पौश्टिक आहार है और सही जुडाव असरदार सनपान के लिए जरूरी है यह टूटोरियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ हम से जुडने के लिए धन्यवाद